आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, इस क्वेश्चन में अपने पास बोला गया है कि एक projectile है जिसको अपने पास थ्रो किया गया है किसी वेलोसिटी u के इक्वल, और जो u है मेरे पास वो है 20 मीटर पर सेकेंड, और उसमें हम लोग को बोला गया है प्लस माइनस फाइव परसेंट की एरर है। यहाँ पे बोला गया कि जो एंगल है उसका वो कितना है 60 डिग्री अपने को बोला गया प्रोजेक्शन का। अब बोला गया कि अपने पास जब projectile मेरे पास क्या करता है, अपने पास सेम हाइट पे अपने पास सेम लेवल पे आ जाता है, ठीक है, ग्राउंड पे, तो अपने पास बोला कि जो उसने हॉरिजॉन्टल में जो उसकी डिस्टेंस लेवल की है, मतलब जो उसकी रेंज के इक्वल हो जाएगी, तो उसकी जो रेंज है उसके लिए कौन से मेरे पास जो वैल्यू है वो पॉसिबल नहीं होगी। इस क्वेश्चन में अपने को फाइंड आउट करना है। तो इस क्वेश्चन को अपन यहाँ पे सोल्व करना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले अपने पास इसकी जो u है, इसकी वेलोसिटी अपने पास वो कितनी गिवन है, u given अपने पास यहाँ पे वो है 20 मीटर पर सेकेंड, और इसमें एरर कितनी है, प्लस माइनस फाइव परसेंट की एरर है यहाँ पे। और इसका जो प्रोजेक्शन का एंगल है थीटा, उसकी वैल्यू कितनी है वो है 60 डिग्री। तो मान लेते हैं मेरे पास यहाँ पे कोई प्लेन सरफेस है, यहाँ से अपन ने जो projectile है उसको मोशन दिए यहाँ पे, ठीक है। इसकी वेलोसिटी मैं बोलता हूँ यहाँ पे 20 मीटर पर सेकेंड बोलता हूँ यहाँ पे मैं पहले, और यहाँ पे एंगल इसका थीटा कितना है 60 डिग्री। तो क्या करेगा यहाँ से ये projectile मोशन करेगा और किसी पॉइंट पर जाके ऐसे यहाँ पे वापस गिर जाएगा। तो सेम लेवल आने पे उसने जो डिस्टेंस सोल्व करेगा वो किसके इक्वल आएगी, यहाँ पे रेंज के इक्वल आएगी उसकी। और अपने को पता है जो projectile की रेंज होती है उसका फॉर्मूला अपने पास पता होता है, वो क्या होता है यहाँ पे जो इसकी रेंज का फॉर्मूला होता है आर होता है, वो क्या होता है यहाँ पे, वो होता है u square sine of two times theta divided by g. तो यू क्या है यहाँ पे 20, तो 20 का स्क्वायर क्या हो जाएगा 400 into sine 120 degree divided by क्या आ जाएगा यहाँ पे जी, जी की वैल्यू कितनी है 10, तो आ जाएगा यहाँ से 40 इंटू साइन 120, और जो साइन 120 डिग्री होता है हमारे पास यहाँ पे उसकी वैल्यू होती है रूट थ्री बाई टू, तो आ जाएगा root of three by two, तो वैल्यू आ जाएगी ट्वेंटी रूट थ्री मीटर, इतनी डिस्टेंस आ जाएगी मेरे पास यहाँ पे। अब अपने पास पता है कि जो एस में एरर कितनी है मेरे पास यहाँ पे प्लस माइनस फाइव परसेंट है एरर किसमें, जो अपने पास यू है उसमें मेरे पास जो delta u by u into hundred है उसकी वैल्यू क्या है मेरे पास यहाँ पे वो फाइव गिवन मेरे पास यहाँ पे प्लस माइनस फाइव इसकी वैल्यू गिवन है, ठीक है। तो अब मैं क्या करूँगा यहाँ पे ये जो इक्वेशन है रेंज वाली इक्वेशन, वो क्या है मेरे पास यहाँ पे आर इक्वल टू रेंज की इक्वेशन है r is equal to u square sine two theta by g. तो मैं क्या करूँगा इस इक्वेशन में दोनों तरफ नेचुरल लॉग ले लूँगा, तो मैं बोलूँगा taking Log natural both side, ठीक है। मेरे पास क्या आ जाएगा, इधर आ जाएगा L N R is equal to L N U square sine two theta by g. अब अपने को एल एन की कुछ प्रॉपर्टी पता है, एल एन अपने पास ए डॉट बी होता है किसके इक्वल होता है, होता है L N A plus L N B, और L N A by B होता है किसके इक्वल होता है, होता है L N A minus L N B. और अगर L N A to the power N होता है तो मेरे पास क्या आता है, आता है एन एल एन ए के इक्वल। तो ये प्रॉपर्टी मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा तो मेरे पास यहाँ पे जो लेफ्ट हैंड साइड है वो क्या रहेगा, वो तो एल एन आर ही रहेगा। राइट हैंड साइड क्या हो जाएगा, इसको लिख सकता हूँ मैं यहाँ पे L N U square plus ये हो जाएगा L N sine two theta by g आ जाएगा। अब यहाँ पे क्या करूँगा मैं, यहाँ पे इसको लिख दिया एल एन आर, ये हो जाएगा यहाँ पे पावर सामने आ जाएगी two times L N U plus L N sine two theta by g. तो मेरे पास यहाँ पे जो नेचुरल लॉग आ गया। अब मैं क्या करूँगा, दोनों तरफ डिफ्रेंशिएट कर दूंगा तो मेरे पास यहाँ पे क्या आएगा, मेरे पास यहाँ पे आएगा जो एल एन आर क्या हो जाएगा, हो जाएगा वन बाई are, और जो आर हो जाएगा उसका आ जाएगा डेल आर, यहाँ हो जाएगा two into L N U क्या हो जाएगा वन बाई यू, और इसका हो जाएगा यू का डेल you plus ये जो मेरी क्वांटिटी क्या है sine two theta by g क्या है कांस्टेंट है, तो एल एन के अंदर कांस्टेंट की वैल्यू क्या आती है कांस्टेंट आती है, तो इसका जो डिफ्रेंशिएशन आ जाएगा क्या जाएगा जीरो। मेरे पास क्या जाएगा कि जो इसको मैं अगर यहाँ पे डेल के फॉर्म में लिखूँगा क्या जाएगा del R by R is equal to ये वैल्यू जाएगा यहाँ पे two times del U by U. Exact अगर मैं उसके डिफरेंस के फॉर्म में लिख दिया मैंने यहाँ पे तो क्या जाएगा यहाँ पे del R by R into hundred is equal to two times del U by U into hundred. अगर दोनों तरफ हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया मेरे पास क्या जाएगा कि जो रेंज में परसेंटेज एरर आएगी, मेरे पास आएगा परसेंटेज एरर इन रेंज, वो कितना जाएगा टू टाइम्स जो मेरे पास यहाँ पे इसकी जो वेलोसिटी में एरर है, वेलोसिटी में कितनी थी होती प्लस माइनस फाइव परसेंट, तो कितनी आ जाएगी इसमें एरर आ जाएगी प्लस माइनस टेन परसेंट। तो मेरे पास यहाँ पे जो रेंज आएगी उसको क्या लिखता हूँ मैं, जो उसकी रेंज थी उसकी वैल्यू कितनी थी वो थी twenty root three plus minus ten percent की एरर थी। तो अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो इसका टेन परसेंट क्या हो जाएगा रेंज का, मैं बोलूँगा कि टेन परसेंट ऑफ आर कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा twenty by root three into ten by hundred, तो वैल्यू क्या आ जाएगी, वो आ जाएगी टू रूट थ्री। मेरे पास जो रेंज आ जाएगी उसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, वो आ जाएगी रेंज आ जाएगी, वो आ जाएगी twenty root three plus minus two root three, ये वैल्यू हो सकती है इसकी। तो इसकी जो मिनिमम वैल्यू क्या हो जाएगी, मिनिमम वैल्यू हो जाएगी हो जाएगी यहाँ पे twenty root three minus two root three और जो मैक्सिमम वैल्यू हो जाएगी वो क्या हो जाएगी? वो हो जाएगी यहाँ पे twenty root three plus two root three. तो यहाँ पे मैं देख सकता हूँ जो आर होगा वो किस किस के में वेरी करेगा इसके? आर मिनिमम से लेके आर जो मैक्सिमम है, इसके बीच में लाई करेगा मेरा यहाँ पे। तो यहाँ आर मिनिमम की वैल्यू अगर मैं सोल्व करूँगा तो कितनी आएगी? वो आएगी thirty one point one metre और जो आर मैक्सिमम है उसकी वैल्यू सोल्व करूँगा तो क्या आ जाएगा? वो आ जाएगा thirty eight point one metre. तो पास जो रेंज है उसकी वो क्या आएगी? ये जो अपने पास वैल्यू इनके बीच में पास उसकी जो रेंज है वो आएगी। तो यहाँ पे अगर अपन ऑप्शन चेक करेंगे कि कौन सी वैल्यू इस रेंज से बाहर होगी वो अपने पास आंसर हो जाएगा, क्योंकि अपने पास क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि मेरे पास जो रेंज है उसकी कौन सी वैल्यू जो पॉसिबल नहीं है। तो यहाँ पे thirty four point six possible है, थर्टी सेवन पॉइंट फाइव भी पॉसिबल है, thirty two point thirty two possible है, लेकिन थर्टी नाइन वो पॉसिबल नहीं है। और अपने को पूछा गया है कौन सी पॉसिबल नहीं है, तो अपना जो ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पे ये डी हो जाएगा, क्वेश्चन का अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे लिख देंगे कि जो ऑप्शन डी है वो इस क्वेश्चन का अपना करेक्ट आंसर है। Thank you students.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।